हालाँकि चाणक्य के जीवन के विषय में इतिहास में कम जानकारियाँ हैं। चाणक्य के जन्म और मृत्यु के संबंध में भारत के कुछ विद्वानों की राय अलग अलग हैं। कुछ लोग इनका जन्म पंजाब के चणक क्षेत्र को मानते हैं। कुछ विद्वान इनका जन्म साउथ भारत को मानते हैं। कुछ लोगों की राय में इनका जन्म केरल, भारत को मानते हैं और बौद्ध धर्म के अनुयायी इनका जन्म तक्षशिला को मानते हैं। कुछ विद्वानों की मजबूत राय भी मिली है कि इनका जन्म तक्षशिला में रहा होगा। इनके पिता का नाम चणक था क्योंकि इनका जन्म एक गरीब ब्राह्मण के घर में हुआ था। इतिहास में एक बात सत्य मिलती है, इनका जन्म और बचपन काफी गरीबी में बीता। चाणक्य के विषय में इतिहास में ज्यादा प्रमाण नहीं मिलाता है। कुछ विद्वान इनके नाम के पीछे भी अपनी राय रखते हैं क्योंकि इनका नाम कौटिल्य भी था। कुछ लोग मानते हैं कुटल गोत्र होने के कारण इनका नाम कौटिल्य पड्डा। भारत में आज भी चाणक्य को चाणक्य और कौटिल्य आदि नामों से ही जाना जाता है। इस संबंध में महान विद्वान राधाकांत जी ने अपनी रचना में कहा है, अस्तु कौटिल्य इति वा कौटिल्य इति या चाणक्यस्य गोत्र नामध्यम। कुछ लोग ने सीधी राय रखी है चणक का पुत्र होने के कारण इन्हें चाणक्य कहा जाता है। बुद्धिमान चाणक्य कौटिल्य की राज्य की अवधारणा। चाणक्य की राज्य की नीति में आचार्य चाणक्य ने कहा है कि राजा और प्रजा के मध्य पिता और पुत्र जैसा संबंध होना चाहिए। कौटिल्य के राज्य की नीति में यह कहा गया है, राज्य की उत्पत्ति तब हुई जब मत्स्य न्याय के कानून से तंग आकर लोगों ने मनु को अपना राजा चुना और खेती का छठवां भाग और सोने आभूषण का दसवां भाग राजा को देने को कहा। राजा इसके बदले में प्रजा की रक्षा तथा समाज कल्याण का उत्तरदायित्व संभालता था। चाणक्य बोलते हैं, राज्य का शासक कुलीन होना चाहिए, राजा शारीरिक रूप से ठीक होना चाहिए और शासन को प्रजा के हित के लिए चाहिए। काम और क्रोध तथा लोभ, मोह, माया से दूर रहना चाहिए। राज्य के शासक को निडर राज्य का रक्षक और बलवान होना चाहिए। कौटिल्य ने राज्य के सेवन तत्वों की तुलना मानव शरीर से की है। वन, राजा। राजा और शासक राज्य का प्रथम नागरिक होता है और उसको कुलीन, बुद्धिमान, बलवान और युद्ध कला में आगे होना चाहिए। टू, मंत्री। मंत्री शासक की आंख होते हैं और ईमानदार, चरित्रवान होना चाहिए। थ्री, जनपद। जनपद राज्य की जांघ और पैर होते हैं और जिस पर राज्य का अस्तित्व टिका रहता है। इसमें नदियों, पशुधन, तालाबों और वनों, जंगलों आदि को प्रधान भूमि को उपयुक्त बताया। फोर, दुर्ग, किला। किला राज्य की बाहें होती है और जिसका काम राज्य की रक्षा के लिए होता है, जो युद्ध के समय राज्य को बचाने में मदद करता है। इसमें जल, पहाड़, जंगल और मरुस्थल आदि को शामिल किया है। फाइव, राजकोष। राजकोष राज्य के शासक के मुख के समान होता है क्योंकि कोष से राज्य चलता है, इसके बिना राज्य की कल्पना नहीं की जाती। सिक्स, सेना। सेना राज्य का सिर है। राज्य की रक्षा में बल और सेना का अहम रोल होता है। सेवन, मित्र। दोस्त और मित्र राज्य के कान होते हैं और युद्ध के समय मित्र और शांति युद्ध काल के समय ये दोनों सहायता करते हैं।